Oh, you're good, but the best I've seen. Already took their shots with me. I'm trouble, I'm fast, I'm clean. I've roamed this land, one man done conquered it all. And it stings, but let me say, you'll thank me yet one day. It's the price that we all must pay. God.
नमस्कार, मैं श्वेता सोनी आप सभी का मसाला स्टूडियो में स्वागत करती हूँ। जब हम लोग दाल चावल से बोर हो जाते हैं तो हमारा कुछ मज़ेदार खाने का मन करता है। तो आज की रेसिपी हमारी वही मज़ेदार रेसिपी होने वाली है और उस रेसिपी का नाम है वेज पुलाव। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारा channel the Masala studio subscribe नहीं किया तो फटाफट जाके सब्सक्राइब कीजिए। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही सिंपल रेसिपी है, तो हम फटाफट हमारी रेसिपी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक कप चावल। इसको मैं तीन से चार बार अच्छे से धो लूँगी जब तक इसका स्टार्च ना निकल जाए। अब मैं कुकर में डालूँगी दो चम्मच तेल, एक चम्मच देसी घी, एक तेज पत्ता, दो छोटी इलायची, पाँच से छः लौंग, दालचीनी। अब मैं डालूँगी दो प्याज लंबे कटे हुए। इसको मैं इसमें अच्छे से पका लूँगी। ये सब मैं लो फ्लेम पे ही करूँगी, लो टू मीडियम। अब आ रही है दो हरी मिर्च की जो मैंने लंबी काटी है। और अब मैं डालूँगी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब मैं इसमें डालूँगी दो टमाटर जो लंबे कटे हुए हैं और इसको इसमें अच्छे से मिला लूँगी। टमाटर के बाद जो सबसे पहले हम डालते हैं वो है नमक, जो मैं डालूँगी स्वाद अनुसार। नमक को भी मैं अच्छे से मिला लूँगी और इसको मैं रख दूँगी ढक के दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। टमाटर ने पानी अच्छे से छोड़ दिया है। ये हमारा मतलब मसाला तैयार है। अब मैं डालूँगी इसमें तीन कटे हुए आलू। अब इसमें मैं डालूँगी दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और इन सबको मैं अच्छे से मिला लूँगी। अब इसको भी मैं रख दूँगी दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। सूखे मसाले भी हमारे अच्छे से मिल चुके हैं। अब मैं डालूँगी इसमें आधा कप मटर और अब बारी है हमारे चावल डालने की।
चावल को मैं मसाले में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब ये मिक्स हो जाएगा, फिर उसके बाद मैं इसमें डालूँगी तीन कप पानी और थोड़ा धनिया, थोड़ा पुदीना और आधा चम्मच नींबू का रस। नींबू के रस से हमारे चावल काफ़ी खिले हुए बनते हैं। इन सबको मैं अच्छे से मिला लूँगी और कुकर को मैं बंद कर कर रख दूँगी। दो विसल आने का वेट करूँगी और उसको मैं हाई फ्लेम पे ही रखूँगी। चावल हमारे बिल्कुल खिले खिले बने हैं। हमारे गर्मा गर्म वेज पुलाव तैयार है। आप इसे खाकर ज़रूर बताइए कि आपको कैसे लगे। ये एक बार ट्राई करना तो बनता है।